हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Ms Bajwa और आज बात करने वाले हैं tata nexon के xm s model की। तो सबसे पहले जान लेते हैं इसका प्राइस। तो आपको एक्स शोरूम पड़ता है नौ लाख उनंजा हज़ार नौ सौ रुपये। और ऑन रोड प्राइस की बात करें तो अभी हमें डेराबस्सी पंजाब में, तो यहाँ इसका आपको ऑन रोड प्राइस पड़ता है दस लाख बयासी हज़ार एक सौ पच्चीस रुपये। सो ये प्राइस आपकी सिटी के हिसाब से अलग अलग हो सकता है। सो अगर आपको अपनी सिटी का ऑन रोड प्राइस जानना हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। सो अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लो ताकि सारे नोटिफिकेशन और वीडियोस आप तक पहुंच सकें। तो ये करते हैं शुरुआत लेंथ से। लेंथ आपको मिलती है उनतालीस सौ तिरानवे एम एम और विड्थ आपको मिलती है अट्ठारह सौ ग्यारह एम एम और हाइट आपको मिलती है सोलह सौ छः एम एम। तो भाई इसकी विड्थ आप देख सकते हो, बहुत ही बढ़िया आपको विड्थ मिल जाती है अट्ठारह सौ ग्यारह एम एम। भाई बहुत ही बढ़िया विड्थ है जिससे आपको रोड प्रेजेंस बहुत ही बढ़िया मिलती है। तो ये करते हैं शुरुआत इसकी लाइट से। तो इसमें आपको हेलोजन प्रोजेक्टर हेडलैम्प मिल जाता है। एक साइड आपको मिलता है हाई के लिए और दूसरा आपको मिलता है लो के लिए। और नीचे आप देखोगे तो आपको इंडिकेटर की प्लेसमेंट मिलती है। कोई भी आप आपको यहाँ पे फॉग लैम्प नहीं मिलता, बाकी आप बाद में इसको इंस्टॉल करवा सकते हो। तो सामने फ्रंट में आपको देख सकते हो बहुत ही बढ़िया आपको ग्रिल मिल जाती है। सेंटर में आपको मिलता है टाटा का लोगो और नीचे आपको ट्राई एरो पैटर्न में इसकी ग्रिल मिल जाती है। तो अभी चलते हैं साइड्स पे। तो साइड पे आप देखोगे तो आपको जो ओ आर वी एम के ऊपर इसका मिल जाता है इंडिकेटर और आपको जो आ, इसका कलर है वो आपको ब्लैक में मिलता है। टायर सेक्शन की बात करें तो इसके अंदर आपको मिलता है one ninety five sixty R sixteen का भाई सोलह इंच का आपको टायर मिल जाता है व्हील कवर के साथ में। साइड पे आप देखोगे तो ए पिलर, बी पिलर और सी पिलर आपको ब्लैक आउट मिलता है। डोर हैंडल्स एंड आपको इसका जो ओ आर वी एम है वो आपको ब्लैक कलर में मिलता है भाई, रफ ब्लैक में मिलता है। नीचे आपको क्लाइडिंग मिल जाती है, साथ में आपको ग्राउंड क्लियरेंस जो इसके अंदर मिलती है भाई दो सौ नौ एम एम की बहुत ही बढ़िया सी ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है। ऊपर आप देखोगे तो आपको रूफ रेल्स मिल जाती हैं। डिज़ाइन आपको काफ़ी पसंद आएगा। साइड से बैक प्रोफाइल से दिखाते हैं आपको, तो बैक प्रोफाइल आप देख सकते हो, एलईडी आपको लाइट्स मिलती हैं। ऊपर आप देखोगे तो आपको माइक्रो टाइप एंटीना मिलता है और उसके नीचे देखोगे तो आपको यहाँ पे मिलता है इसका हाई माउंट स्टॉप लैम्प। कोई भी आपको यहाँ पे डिफोगर वगैरह नहीं मिलता। लाइट्स की बात करें तो यहाँ पे आपको एलईडी ट्राई एरो पैटर्न में इसकी एलईडीज जगती हैं और बाकी आपको हेलोजन में इसकी मिलती है इंडिकेटर और बैकलाइट। नीचे आप देखोगे तो आपको यहाँ पे रिफ्लेक्टर्स मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको दो पार्किंग सेंसर मिलते हैं। सेंटर में आप देखोगे तो ब्लैक कलर की यहाँ पे आपको अटैचमेंट मिल जाती है कुछ। तो डिज़ाइन भाई अच्छा लगता है देखने में। बाकी सेल्स को देखो तो भाई बहुत ही बढ़िया इसकी सेल्स हैं। पेट्रोल टैंक की बात करें तो इसके अंदर आपको चौवालीस लीटर का पेट्रोल टैंक मिल जाता है। सो भाई ये गाड़ी जो है वो भाई फाइव स्टार रेटेड गाड़ी है। सो आपको सेफ्टी के मामले में कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं मिलेगा। सो अभी देखते हैं इंटीरियर। तो इंटीरियर में आपको भाई वैसे ही पावर विंडो के कंट्रोल मिल जाते हैं और सिल्वर कलर के अंदर इसका आपको एक एलिमेंट मिल जाता है बीच में। और बाकी स्टीयरिंग व्हील आप देखोगे तो यहाँ पे आपको स्टीयरिंग व्हील के ऊपर माउंटेड कंट्रोल मिल जाते हैं। सेंटर में आपको फुली डिजिटल आपको इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है, मैनुअल आपको इसके अंदर एसी मिलता है और 3.5 इंच की यहाँ पे आपको स्क्रीन मिल जाती है इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में। तो भाई सिक्स स्पीड का आपको यहाँ पे गियर नॉब मिल जाता है। पीछे आप देखोगे तो आपको तीन मोड्स मिल जाते हैं ड्राइव के और स्टोरेज स्पेसेस मिल जाती हैं, कोई भी आपको आर्मरेस्ट वगैरह नहीं मिलता। तो ये आपको पूरा इसका डैशबोर्ड मिलता है। लुक आप देख सकते हो बहुत ही बढ़िया आपको मिल जाती है भाई। ऊपर आपको सनवाइज़र वगैरह के ऊपर आप देख सकते हो। सबसे बढ़िया हाईलाइट जो है इसका भाई ये इसकी जो है सन रूफ है और मून रूफ है। तो ये इसका पूरा इंटीरियर डिज़ाइन आपको बढ़िया लगेगा देखने में। ग्लव बॉक्स भी आपको बढ़िया इसके अंदर ऑर्गेनाइज वगैरह मिल जाता है सारा कुछ। तो ये इसका पूरा इंटीरियर। पीछे देखेंगे तो पीछे भी आपको वैसे ही डोर के अंदर सिल्वर कलर के अंदर इसका एलिमेंट मिल जाता है। साथ में पावर विंडो का कंट्रोल मिल जाता है, बॉटल होल्डर, स्पीकर ग्रिल मिल जाती है, चार स्पीकर आपको यहाँ पे इसके अंदर मिल जाती हैं। सिटिंग की बात करें तो भाई काफ़ी अच्छी आपको यहाँ पे स्पेस मिल जाती है। स्पेस में कोई भी आपको यहाँ पे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है। हेडरेस्ट आपको फिक्स मिल जाते हैं, कोई भी आपको आर्मरेस्ट वगैरह नहीं मिलता। पीछे आपको कोई भी यहाँ पे रेयर एसी वगैरह नहीं मिलते। बाकी पीछे से आपको जो डैशबोर्ड की लुक है कुछ ऐसी मिल जाती है। भाई मेन हाईलाइट इसका है ही sunroof. XM model के अंदर आपको सारा कुछ जो मिलता है वही इसके अंदर मिलता है, बस sunroof इसके अंदर एक्स्ट्रा मिल जाती है। सो, ये इसका पूरा इंटीरियर डिज़ाइन आपने देख ही लिया। बहुत ही बढ़िया इसकी सिटिंग पोजीशन है, कंफर्ट सबसे बढ़िया इसके सेगमेंट के अंदर इसके अंदर मिल जाता है। तो सो अभी बात करते हैं इसके बूट स्पेस की। तो इसके अंदर आपको 350 लीटर का बूट स्पेस मिल जाता है, टायर मोबिलिटी किट मिल जाती है, दो हुक मिल जाते हैं, एक साइड दो हुक एक साइड मिल जाती है। साथ में आपको लैम्प मिल जाते हैं इसके साथ में। टायर सेक्शन की बात करें तो सेम सेक्शन का ही आपको टायर मिल जाता है। यहाँ पे आपको कोई भी पार्सल ट्रे कंपनी की तरफ से नहीं मिल रही, बाकी आप परचेज़ करके इसको लगवा सकते हो कंपनी की तरफ से ही। तो ये है पूरा बूट स्पेस। तो भाई उसके बाद अभी चलते हैं इंजन की तरफ। तो इंजन में आपको भाई 1.2 लीटर का टर्बो चार्ज रेवट्रॉन इंजन मिल जाता है। ग्यारह सौ निन्यानवे सीसी का ये इंजन है, एक सौ अट्ठारह बी एच पी ये जनरेट करता है और एक सौ सत्तर एन एम की ये टॉर्क जनरेट करता है। और भाई एवरेज की बात करें तो माइलेज की बात करें तो इसका जो कंपनी की तरफ से माइलेज दिया गया है वो है सतारह पॉइंट तैंतीस का। तो भाई तो भाई सोलह सत्रह तक आराम से आपको इसके अंदर माइलेज मिल जाएगा। सो ये इसका इंजन तो ऊपर आपको इंसुलेशन वगैरह मिल जाती है। तो काफ़ी रिफाइंड इंजन अभी हो चुका है, पहले की मुकाबले देखा जाए अगर तो जो इसकी नॉइस है वो भी पहले से काफ़ी कम हो चुकी है B S six phase two आने के बाद में। तो आपको गाड़ी कैसी लगी आप कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आपको गाड़ी अच्छी लगी या आपको ऐसी वीडियो देखना पसंद है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ऐसी वीडियो आपको देखने को मिलती रहेंगी। भाई मेन आपको हाईलाइट जो इसके अंदर मिलता है वो मिलता है सन रूफ का। तो भाई फाइव स्टार रेटेड आपको गाड़ी मिल जाती है, साथ में आपको ज़रूरी सारे फंक्शन मिल जाते हैं, किसी भी तरह की आपको कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ इस गाड़ी में नहीं करना पड़ेगा। सो ये गाड़ी आपको कैसी लगी आप कमेंट करके ज़रूर बताना। मिलते हैं आपको अभी नेक्स्ट वीडियो में।